beetroot masala puri बनाने के लिए मैंने दो बाउल मैंने गेहूँ का आटा लिया है। उसके अंदर मैंने नमक और थोड़ा सा ऑयल डाल के मोयन लगाऊँगी ताकि वो अच्छे से क्रिस्पी बने हमारी पूड़ी। तो हमने इसमें दो चम्मच से ऑयल लगा दिया है और अब इसको मैं मोयन लगा दूँगी, मिला के अच्छे से मिला लूँगी इसको। और उसके बाद इसके अंदर डालने के लिए मैंने ये लिया है और ये मैंने एक आलू लिया है और दो भी बीट रूट लिया है और ये कोरिएंडर और ये मैंने लिया थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा धनिया पाउडर और ग्रीन चिली और ये अपने हिसाब से आप ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और बीट रूट को मैंने पहले एक सीटी लगा लिया था कुकर में और उसके बाद उसको मैंने पानी निकाल के लिया है और फिर उसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। एक सीटी लगाने से क्या होता है कि जो बीट रूट का एक कसैलापन हल्का सा होता है वो चीज़ निकल जाती है। ओनली वन विसल लगाना है। उसके बाद ये सारी सामग्री मैंने आटे में डाल के और इसको अच्छे से पहले हम जो लिए हैं मटेरियल उससे पहले हम इसको मिला लेंगे अच्छे से। और बाकी उसके बाद जब मैं इसके अंदर थोड़ा पानी ऐड करके डो रेडी करूँगी। तो इस तरह से पहले हमको अच्छे से पोटैटो और बीट रूट को मिलाना है। और कलर भी इतना सुंदर आता है, देखिएगा आप। तो अब मैं मिला ली हूँ अच्छे से। अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और डो रेडी करूँगी। इस तरह से एक साथ पानी नहीं डालना है, नहीं तो गीला हो जाएगा। तो हम इसके और इस मटेरियल से आप पूड़ी भी बना सकते हैं, पराठा भी बना सकते हैं, आपको जो पसंद हो वो बना सकते हैं। सेम प्रोसेस होता है और बहुत अच्छी बनती है और कलर भी इतना अच्छा आता है कि बच्चे बिल्कुल देख के ही पसंद करेंगे। तो मेरे तो बहुत अच्छे लगता है और मेरे बच्चों को बहुत पसंद है तो मैं बनाती हूँ। तो इस तरह से beetroot puri. तो देखिए फ्रेंड्स, अब और उसके बाद मैं ये थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको चिकना कर लूँगी और फिर टेन मिनट के लिए रख दूँगी सेट होने के लिए।
गया है हमारा।
तो देखिए एकदम इस तरह का हमें डो रेडी करना है। देखिए डो का कलर इतना सुंदर लग रहा है कि लग रहा है अभी बना के खा लो। तो बस देखिए इस तरह अभी बीट रूट अभी विंटर्स है तो बहुत अच्छा है और आ रहा है। तो ये इसके अंदर आयरन भी बहुत अधिक होता है और फाइबर भी बहुत अधिक होता है। तो ये अगर आप खाते हैं तो बहुत अच्छा होता है। तो अभी मैंने सेट हो गया आटा और मैं इसका लोई बनाऊँगी। तो लोई कट करने के बाद फिर मैं इसका पूरी बना लूँगी, पूरी बेलूँगी मैं इसका। तो इस तरह से मैं एक एक करके लोई इतनी बड़ी आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा साइज़ कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो उस तरह से आप कर सकते हैं। मैं पहले एक साइज़ की लोइयाँ कट कर लूँगी, उसके बाद इसको मैं पूड़ी बनाऊँगी।
तो अभी मैंने लोइयाँ कट कर ली है और उसके बाद अब मैं देखिए इसका लोई बना के फिर मैं पूड़ी बेल लूँगी। तो इस तरह से मैंने थोड़ा ऑयल लगा के, आप ऑयल लगा के बेल सकते हैं और डस्ट भी कर सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। मैं तो ऑयल लगा के ही बेलती, मुझे अच्छा लग रहता है। और इससे क्या होता है कि हमारी ऑयल भी गंदा नहीं होता है, नहीं तो अगर हम आटा लगा के बेलते हैं तो हमारा ऑयल भी गंदा हो जाता है। तो पूड़ी अगर आप बनाएं तो ऑयल लगा के बनाएं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अभी देखिए मैंने पूड़ी बेल लिया, इस तरह से मैं बेल लूँगी सारी पूड़ियों को। जब मैं सब पूड़ी बेल लूँगी उसके बाद मैं सेकूँगी। तो देखिए इस तरह से हम बेल लेंगे। और डो आप अपने हिसाब से जैसा करना चाहें और उस तरह से कर सकते हैं, क्योंकि कोई थोड़ा हार्ड भी करता है, कोई सॉफ्ट भी करता है। तो जैसा आप को आसानी हो वैसा करें। तो अभी पूड़ियाँ में अब मैं ऑयल गर्म हो गया था तो अब मैंने इसके अंदर पूड़ी डाल दिया है। तो देखिए इसी तरह से हम पूड़ियों को सेक लेंगे। पहले एक साइड से सेकेंगे, थोड़ा सा ऑयल करके फिर दूसरे साइड से सेकेंगे ताकि हमारी पूड़ियाँ फूल जाए अच्छे से। और इसको आप दही के साथ, चटनी के साथ, अचार के साथ आ, कैसे भी खा सकते हैं, सब्जी के साथ भी खा सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो वैसे आप खा सकते हैं। कलर देखिए कितना सुंदर आया है, तलने के बाद भी बहुत प्यारा लग रहा है। तो ऐसे देखते ही देखते मन होता है, हो जाएगा खाने के लिए। इतनी हेल्दी और प्लस टेस्टी भी होती है बहुत ज़्यादा। तो इसी तरह से हम पूड़ियों को बना लेंगे। अभी इसी तरह से मैंने दूसरी पूड़ियों को भी डाल दिया है। तो अभी देखिए ये पूड़ी देखिए कितना अच्छे से फूल गया है, देखिए कितना। और इस तरह से हम सारी पूड़ियों को सेक लेंगे अपनी। और सेकने के बाद एक नैपकिन पेपर पे निकाल लेंगे एक दूसरी प्लेट में। और उसके बाद हम ये प्लेट में मैंने निकाल लिया है और फिर हम सर्व करेंगे बाद में। तो अभी इसी तरह से हम दूसरी पूड़ियों को भी सेक लेंगे। तो इसी तरह से मैंने दोबारा डाल दिया है और दोबारा भी मैं सेक रही हूँ। तो इसी तरह से हम दोबारा भी सेक लेंगे, उसके बाद हम सर्व करेंगे और सर्व करके हम आपको दिखाएंगे। और कैसी बनी हमारी पूड़ियाँ ज़रूर आप बताइएगा और कैसी लगी। और
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी पूड़ियाँ मैंने बना के रेडी कर ली है और इसको मैंने सर्व किया है दही के साथ और आंवले की चटनी के साथ। अगर ये मेरी वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी अच्छी अच्छी न्यू वीडियो देखने के लिए। ये मेरी इनोवेटिव रेसिपी है, आपको कैसी लगी और मैं इसी तरह की नई नई रेसिपी लाती रहती हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। रेड बटन को प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलती हूं अपनी नई रेसिपी के साथ। बाय।